बर्मिंघम में खेले जा रहे बाईसवें commonwealth गेम के दसवें दिन रविवार को भारतीय खिलाड़ियों ने काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया। आज भारतीय खिलाड़ी सात गोल्ड मेडलों पर फाइट कर रहे हैं, जिसमें से भारतीय खिलाड़ियों ने दो गोल्ड मेडल अब तक जीत लिए हैं। पांच गोल्ड मेडलों पर और भारतीयों की निगाहें हैं। देखते हैं अभी तक दो गोल्ड किस में आए हैं। दोनों गोल्ड बॉक्सिंग के अंदर आए हैं। पहला गोल्ड नीतू ने जीता था 48 केजी के अंदर इंग्लैंड की डेमी जेड को पाँच जीरो से हराते हुए पहला गोल्ड अपने नाम किया। उसके तुरंत बाद भारत के दूसरे बॉक्सर Amit pangal ने इक्यावन केजी के अंदर इंग्लैंड के मैकडोनाल्ड को पाँच जीरो से हराकर दूसरा गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। भारतीय महिला हॉकी टीम ने भी काफ़ी शानदार प्रदर्शन करते हुए पहला ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त कर लिया। इन खेलों के अंदर भारतीय हॉकी महिला टीम का पहला ब्रॉन्ज मेडल है। इससे पहले 2002 में गोल्ड मेडल जीता था और 2006 के अंदर सिल्वर मेडल जीता था। यह मुकाबला एक एक पर ड्रॉ रहा था। काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया महिला हॉकी टीम ने, ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर लिया। आगे बात कर लेते हैं, आज भारतीयों जो खिलाड़ी हैं सात मेडल पर टिक, टिकी है पूरे भारतीयों की निगाहें। वो कौन कौन से सात मेडल है जो सभी उम्मीद लगाए बैठे हैं। नीतू ने गोल्ड मेडल हासिल कर लिया है, Amit pangal ने भी हासिल कर लिया है। शरत साथियान जो छः पंद्रह पर खेलते हुए नजर आएंगे गोल्ड मेडल की रेस में है। निखत जरीन भी गोल्ड मेडल की रेस में है जो सात बजे आपको खेलती हुई नजर आएगी। वहीं भारत और ऑस्ट्रेलिया का वुमेन्स की क्रिकेट के अंदर भी एक मुकाबला होगा जो साढ़े नौ बजे का होगा। यह भी फाइनल मुकाबला है, यह भी गोल्ड मेडल का मुकाबला होगा। और शरत सूजा भी आपको टेबल टेनिस के अंदर गोल्ड मेडल के मुकाबले में खेलती हुई नजर आएंगे। इसका समय रहेगा बारह बजकर पंद्रह मिनट पर। मिक्स्ड डबल्स के अंदर यह मुकाबले खेले जाएंगे। अगला मुकाबला बॉक्सिंग के अंदर होने वाला है, जिसके अंदर सागर अहलावत खेलते हुए नजर आएंगे और रात के एक बजकर पंद्रह मिनट पर यह मुकाबला होगा। मेंस 92 प्लस केजी फाइनल मुकाबला है, गोल्ड मुकाबला है। ये मुकाबले होने वाले हैं। पांच गोल्ड मेडल पर टिकी है सबकी निगाहें। देखते हैं ये क्या कमाल कर पाते हैं, क्या भारत को पांच गोल्ड मेडल और दिला पाते हैं या नहीं। कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।